बारा बच कर पांच मिनट हो रहे हैं और जो लोग वीडियो को इस टाइम या मॉर्णिंग में देखेंगे उनके लिए ये बैड निउस है तो जी हाँ कैप्टन अमेर का यानि के हमारे क्रेस सेवांस की ये लास्ट मूवी होगी एविंजर इंफिटी वॉर अभी नियॉक टाइमस में उनका हाली में एक इंटरव्यू हुआ जो की काफी दुगता ही था और उसकी निउस अब ये आई है कि क्रेस सेवांस ने कुछ ऐसे वर्ड बोले जो की साब साब ये किलियर करते हैं कि हमें वो MCU फेस फोर में नहीं देखेंगे जी हाँ तो क्रेस सेवांस ने कुछ वर्डों में ये बोला कि अगर आपको ट्रेन में बिठाल दिये जाए और आपको बोल दिये जाए कि आपको नेस्ट इस्टेशन तक उतरना आए और आपको पुश करा जाए कि आप उतरो आप उतरो तो आपको उतरना ही पड़ेगा जी हाँ, मार्वली स्टूडियो ने 2 यार 28 तक MCU फेस 4 में अपनी मूवी ब्लैंग पहली सी करके रखी है और खहीं पर भी कैप्टन अमेरिका का कोई कैमियो या रोल या कोई सोलो मूवी नई है और कैप्टन अमेरिका यानि के हमारे क्रिस सिवांस ने ये बात खुद बोली है नियूआक टाइम्स में उनका ये पूरा आर्टिकल में ने पढ़ा और इस आर्टिकल में उन्होंने काफी दुख वाले बड़ बोले है और फैनली ने उन्होंने 2011 से कैप्टन अमेरिका जैसा किरदार में वाया अगर उनको फेमस होना था तो ये फैंटास्टिक फॉर मूवी से फेमस हो सकते थे बट कहते हैं ना कोई पैदा होता है तो किसी बड़े रोल के लिए ही पैदा होता है तो क्रेशिवान जैसा कैरक्टर कैप्टन अमेरिका कोई नहीं कर सकता और ये सबसे बेस्ट अक्टर रहे हैं जो में मैं ये 1st नमबर पर बनना ये मैं में 2nd नमबर पर आते है जो कि रॉबर्ट डॉनी जुनियरे के बाद कैप्टन अमेरिका यानिके यह मूवी ना आये इनकी तो यह खुश रहे अपनी लाइफ में और अपनी फैमिली के साथ और यह हमें और भी अच्छी मूवी दे अगर हमें Captain America के रोल में ना देखें तो कोई बात नहीं बट मैं यह नहीं चाहता कि Captain America के रोल में MCU में और कोई बंदा आये मैं सिर्फ इनको ही देखना चाहता हूँ और यह इसी तरीके से हसते रहें खेलते रहें और देन आगे देखते रहें का क्या होगा तो गैस आज मैं कोई सब्सक्राइब करने के लिए या फिर शेर करने के लिए नहीं कहूँगा बटा कर आप Captain के लिए अगर लाइक्स करें तो ज्यादा बेटर रहेगा बावाए जा रहो